नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
गुरुवार 30 मार्च 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास रमजान 7, अयन उत्तरायण, ऋतु बसंत, मास चैत्र, पक्ष शुक्ल।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि रात्रि ग्यारह बजकर इकतीस मिनट तक, तदुपरांत दशमी पूर्णा संज्ञक शुभ तिथि प्रारंभ हो जाएगी। वैसे रिक्ता संज्ञक तिथि में शुभ व मांगलिक कार्य आदि शुभ नहीं होते, पर आज रामनवमी का शुभ दिवस भी है, जो स्वयं सिद्ध अबूझ मुहूर्त भी है। यद्यपि मलमास दोष है, पर सर्वार्थ सिद्धि योग में सभी आवश्यक कार्य किए जा सकते हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र पुनर्वसु चर व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि दस उनसठ तक, तदंतर पुष्य क्षिप्र ऊर्ध्वमुख संज्ञक नक्षत्र है। पुनर्वसु नक्षत्र में शांति, पुष्टता, गमन, अलंकार, घर, व्रत आदि, कृषि व विद्या आदि कार्य शुभ होते हैं। पुष्य नक्षत्र में विवाह को छोड़कर सभी शुभ कार्य शुभ कहे गए हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग अतिगंड नामक नैसर्गिक अशुभ योग रात्रि एक बजकर दो मिनट तक, तदुपरांत सुकर्मा नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग सूर्योदय से संपूर्ण दिवारात्रि, रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग संपूर्ण दिवारात्रि तथा गुरुपुष्य नामक शुभ योग रात्रि दस बजकर उनसठ मिनट से सूर्योदय तक, अमृत सिद्धि नामक शुभ योग रात्रि ग्यारह बजकर इकतीस मिनट से सूर्योदय तक, कर्ण बालव नामकरण प्रातः दस बजकर उन्नीस मिनट तक, तदंतर कौलव और तैतिलादि करण क्रमशः हैं।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज श्री रामनवमी, स्वयं सिद्ध अबूझ मुहूर्त, बसंत नवरात्र पूर्ण, स्वामी नारायण जयंती, मेला रामनवमी, गुरु पुष्य योग रात्रि दस बजकर उनसठ मिनट से, राजस्थान स्थापना दिवस, गुरु बुद्धत्व प्रारंभ रात्रि दस बजे से। आज सिद्धिदात्री देवी की आराधना का विशेष महत्व है। यह महादुर्गा की नवी शक्ति है। समस्त साधनाओं में सिद्धि प्राप्त करने के लिए भगवती सिद्धिदात्री की पूजा शुभ फलदायी है।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा साय चार बजकर पंद्रह मिनट तक चंद्रमा मिथुन राशि में, इसके बाद कर्क राशि में रहेगा। बुध उदय पश्चिम में साय छह बजकर छह मिनट पर। दिशाशूल गुरुवार को दक्षिण दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पश्चिम उत्तर दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यम मान से दोपहर बाद एक बजकर तीस मिनट से अपराह्न तीन बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज किसी शुभ व मांगलिक कार्य आदि के शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। वैसे रामनवमी के स्वयं सिद्ध अबूझ मुहूर्त में आवश्यक कार्य किए जा सकते हैं। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः सात बजकर छप्पन मिनट तक शुभ पूर्वाह्न ग्यारह बजे से अपराह्न तीन बजकर पैंतीस मिनट तक क्रमशः चर, लाभ व अमृत तथा साय पांच बजकर सात मिनट से सूर्यास्त तक शुभ के श्रेष्ठ चौगड़िए हैं और दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर छप्पन मिनट तक अभिजित नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम को, ह, ही, हु, हे आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। साय चार पंद्रह तक जन्मे जातकों की जन्म राशि मिथुन, इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि कर्क है। मिथुन राशि के स्वामी बुध और कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा हैं। इनका जन्म रजतपात से है, जो शुभ माना जाता है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमान, विद्वान, शीतल स्वभाव, बहुमित्रों वाले, संतान सुख से युक्त, काव्य प्रेमी और माता पिता के भक्त होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 25 वर्ष की आयु के बाद से होना शुरू हो जाता है। मिथुन राशि वाले जातकों जो नौकरी पेशा हैं, उनकी तरक्की के योग हैं। अच्छे और प्रतिष्ठित लोगों से संपर्क और संबंध बनेंगे।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन यह भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।